हलो रिवन वल्लकम टू अवर चैनल तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम यहाँ पर बीयट थर्स सवेश्टर में इंगलिश टीचिंग उसके बारे में डिसकस करते हैं और आज का हमारा जो टॉपिक है वो यूनिट फर्स्ट का आखरी टॉपिक होगा जो की प्लेस एंपोर् में हमने क्या क्या पढ़ा है इसके बारे आप जान सकी कि हम यह सब पढ़ चुके हैं और जो जिन लोगों ने नहीं देखा है उनसे वीडियो को प्लेस में जाकर देख सकते हैं पहले हम लोगों ने पढ़ा था हिस्टोरिकल डिवलपमेंट आप इंग्लिस इंग्लिस टीचिंग जो हम लोग पढ़ रहे हैं जो हमारा स्लेबस में जो हमारे फटकर में दिया गया है इंग्लिस टीचिंग कि इसका क्या इंपॉर्टेंट से क्यों इसको हमारे स्कूल लेवल या भी हमको पढ़ने के लिए दिया गया है क्यों क्या मतलब है इंग्लिस पढ़ते हैं लेकिन इंग्लिश टीचिंग क्यों ठीक इसके बारे में बहुत अच्छी तरीके से जाना था फिर उसके बाद और उसके बाद हमने English language course at the school level यानि कि School level पर English Language को कैसे कैसे रखा गया है कि 1-5 के लिए कैसा होगा 6-8 के लिए कैसा होगा और उसके बाद higher उससे अबब कैसा होगा ठीक है तो यह सारी वीडियो एक साथ playlist मना दी गई है आप उसको जाकर देख सकते हैं ठीक तो चलिए बिना देख करते हैं आज के अपने topic place and importance of English and school curriculum यानि कि क्या जगह है स्कूल केरिकूलम में इंपॉर्टेंस इंगलीश का जो इंपॉर्टेंस है जगह हो कैसी है क्या रखता है यहां पर मैंने एक टाइप बना दिया गया है अगर आप ऐसे अपने book सौरी अपने copy में लिखेंगे अपने answer copy में लिखेंगे तो examiner पर वह एक अच्छा एफेक्ट बहुत सारे ऐसे लिखते कितने पेज भरते वह जाएंगे अच्छा फाइदा और भी होगा कि ऐसे अज़र बनाएंगे तो copy जल्दी भरेगी और examiner अच्छा भी करेंगे जो सारी चीजे आप लिखेंगे उसका पूरा पूरा एक ही जगह इंक्लूट कर सकते हैं ठिक इसमे और elaborate करेंगे कि क्या करें इनके बीच में हैं जिसके आप अगर topic wise भी बनाना चाहेंगे तो उसके लिख सकते हैं ठिक है यह long answer वाले में जरूर पूछेगा retention of English in the school curriculum यह हमारा पहला है उसके बाद है English should be a compulsory subject यानि कि देखिए Indian school curriculum में English को कैसे माना गया है क्या retention of English in the school curriculum पहले जो धाड़ किया गया English curriculum में उसके बारे में देखेंगे उसके बाद English should be a compulsory subject कि English को compulsory subject के रूप में क्यों कहा गया है फिर उसके बाद English and means of medium of instruction यानि कि वह एक medium होगा instruction का instruction करने का एक medium होगा और English as a language of knowledge यानि English जो होगा वो ज्यान का एक language होगी भासा होगी और उसके बाद हमारा आगा English as a means of learning and communication ठीक है इसके बारे में जानेंगे यह हमारा पूरा जो हमारे वीडियो है इस पर बेस्ट होगा ठीक है तो पहला जो हमारा topic है पहला जो हमारा point है वह है retention of English in a school curriculum यानि कि जो English को हमारे school curriculum में अपनाया गया है retention किया गया है वो कैसे हुआ यह था कि जब भारत अजाद हुआ भारत अजाद हुआ independence के बाद लोग यह चाहते थे कि जो English सर्थ है वो चले जाए साथ में उन सब की भासा भी चली जाए यानि कि भारतियों के दिल और दिमाग पर English और वहां के लोग इंग्लेंड है और इंग्लेंड वासी इतना ज़्यादा बुरा प्रभाव कर दे तो यह कोई भी चीज नह लेंगे बाद कुछ भी कर लेंगे ठीक वह चाहते थे कि यह चली जाए पर ऐसा नहीं हुआ क्योंकि इतने साल हो गए थे कि English हमारे दिलों दिमाग पर एक अच्छा खासा प्रभावर छोड़ चुकी थी और बस चुकी थी जो कि इतनी असानी से निकलने वाला नहीं था ठ अगर आप किसी भी कोई विज्डाम कोई भी है लेखक है कोई राइटर है कोई भी विज्यानिक है उसका नाम अगर आप अपने कॉपी में लिखेंगे उनका जो भी कोट्स है उनके जो भी व्यूज है जो उनके कहा है वो इंटर कामा में लिखेंगे तो वह एक अच्छा डालता कि इसको याद है वच्छा पढ़ के आया है कि किस ने क्या कहा है ये भी जानता है ठीक है ये देखेंगे कि नेहरू ने यानि पंडी जवालना नेहरू ने उन्होंने क्या कहा इंग्लीज के बारे में ठीक है लिखाए कि 150 साल तक जो एक न टूटने वाला जो संबंध इंग्लीज ने हमारे बीच में बनाया हुआ था इंडियन एजुकेशन सिस्टम में हमारे एजुकेशन सिस्टम में ठीक और यह इतनी आसानी से जाने वाला स्था नहीं ठीक यह था इंडिशन इंग्लीज है टूटने बिकम वन आप दब मेजर लैंग्वेज आंड दू इंडियान कैन नाट निगलेट इस स्टड़ी एड द रिस्क आफ लॉस्टू देमसेल्स लिखी इसको अच्छे से समझते ह क्या करना चाहते हैं पिटी नेरूर कहा कि जो इंगलीज सर्थ है यानि जो बिटर सर्थ है एक सो पचात साथ हमारे पर राज किया और जो इंगलीज जो थी वो बहुत ही अच्छी तरीके सा हमारे दिलो दिमाग को घुज गई थी और जो भारती थे वो अपने आपको खो रहे हैं वह देश दुनिया में अपने आपको खो देंगे अगर वह इंगलीज नहीं यूज करेंगे इंगलीज का यूज नहीं इंगलीज का प्रयोग नहीं करेंगे तो वह एक रिस्क ले रहे हैं कि हम फिर से जैसे पहले थें वैसे ही रहो जाएंगे यानि देश बचा होगा दुनिया में जहां इंग्लिश नव यूज की जाती हो ठीक है दिखाया है कि लिखाया है कि लिखाया है इंदेन के नट निगलेट इस्टड़ी एड रिस्क आप लॉस्ट तु देमसेल्फ यानि कि अगर उनका इस्टड़ी नहीं करना चाहते तो वह एक रिस्क ह आई एम कर्मिजड दैट इन दे फ्यूचर एज वेल दा इस्टेंडर्ट आफ टीचिंग इंग्लीश शुट बी मेंटेंड एड़ रही अलेवल एज पॉशिबल देखिए इन्होंने उसी समय कह दिया था कि जो इंग्लीश है वह इस समय और आने वाले समय में एक हाई ले जाएगा मेली कब तब हुआ था जब भारत आजाद हुआ उसके बाद यह माना गया कि नहीं जो हिंदी है उसी को रखा जाएगा हमारे मेल लाइंग्वज की रूप में लेकिन मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि जो साउथ इंडेंट थे साउथ इंडेंड स्टेट जो थी वह बहुत ज्यादा विरोध किया था इसके अपोजिट हो गये कि नहीं हम हिंदी यूज नहीं करेंगे वह इंग्लीज के साथ खुश थे तो उसके लिए 15 साल के लिए इंग्लीज को एक एडिशनल लाइंग्वज की रूप में एक ऑफिसल लाइंग्वज इस एड़ इस्कूल लेवल यह आपको सुझ में आएगा कि पीटी नेरी ने क्या करना चाहते थे तो गया करा चाहते थे क्यों वह भी चाहते थे कि नहीं भारती भी इंग्लीज का यूज करें ठीक है यह हमारा पहला पॉइंट था कि रिटेंसर नाम इंग्लीज इड़ी स इसको देखते हैं आप एकर स्कीन साथ उसका लेना चाहते हैं तो इसके इरेज करेंगे फिर अगले अपने नेक्स्ट जो पॉइंट है उसके बारे में डिसक्स करेंगे है दींखें अब हमआग्ला पॉइंट है इंगली शुड और कमपलसी सब्जेक्ट यहीं को इन्हींने कमपलसी सब्जेक्ट उप में कहा वर यह ठा की जब इंगलीस भारताजाद होँ यहिномर unc bought it by kids अपनी ब्दरी सबर्द्द आरे इंगलीश को रखना ज्रूरी है नई तो कहीं हों कश्कं कर दोडली दुनिया में वह अपने आंको पीछे रख रहो सकते हैं इंडियां falando आ रूकें तो हुआ यह जब इं में सुरू किया गया तो वो ऐसे नहीं पढ़ाया जाला तो जैसा पढ़ाया जाना चाहिए यानि कि यह हुआ था कि इंग्लीज को ऐसे पढ़ाया जाए या ऐसे बच्चे एकसप्ट करें ऐसे सीखें जैसे वो अपने मदर टंग सीखते हैं लेकिन ऐसा नहीं हुआ था ठीक फिर उसके बाद सुचा कि कैसे इसको बढ़ावे दिया जाए ठीक तो यहां मैंने लिखा नहीं लेकि 1964 में चाचट में एजुकेशन का भी से नहीं बैठी उन्होंने यह तीन बाते बताई जिसमें यह कहा कि एक से लेके चार तक पांच से लेके साथ तक और साथ से लेके 10 तक के लिए क्या रहनी चाहिए और क्यों compulsory कि इस प्रकार से इंगलेज को हम करें एक से लेके चार तक के लिए यह हुआ था कि नहीं पच्चों को बोज नहीं देना है एक्स्ट्रा लाइंग्वेज क्या हुआ है कि the study of only one language सिर्फ एक भासा जाने एक से लेके चार तक का बच्चा सिर्फ ए नागालेंड से है नीचाहिर तमिल्नाडू से है केरल से है तो वहां पत्यल्गूल तरम तमील-मल्यालम जो उसकी रिजनल लैंग्वेज है वो सिखे जो उसकी मदड टंग में वो सिखे अशमिया है वो सिखे नकी कोई और इवन हिंदी तक को नहीं कहा गया था वो सिर्फ अपनी रिजनल लैंग्वेज तक ही सिमीत रहे यह मना गया फिर उसके बाद आगे क्या होगा को पांस लेके साथ तक पांस लेके साथ तक के लिए बीच में क्या क्या करें थे श्टडी अफ टू लैंग्वेज देखिए अब एक बढ़न नहीं दिया गया था बच्चों के हो पढ़न लैंग्वेज यानि के गुजरात काहता है गुजराती ऐस्थान काहतानी ठीक महारात्य Color ओं माराथte मतलख एक रिज्चनल लैंग्वेज जे मसके उसके सबस्क्रांद और और दूसरी होगी हिंदी या अंग्रेजी ठीक लें से घोगा अगर हम लोग कर्क्त ओंध्डर मध्र पर्देश या नर्च जो इंटिया है कि रिजनल लैंग्वज जाएगा कि रिजनलिज रेगा में हम उइंग्ली सकों लेंगे और यहीं ने लों यहां ऑप और में प्रकांव हम हैं में मेंダत तो बंपको ये लैंगी को पृई थे fact आपको काम करेगा इसके बारे में समझने के लिए कैसे थ्री लैंग्विज फर्मूला बदला गया है क्योंकि यहां पर देखिए कच्छा एक से लेकि चारतर के अलग दिया गया है तो थ्री लैंग्विज फर्मूला थ्वा सा कॉम्प्लिकेटड है लेकिन बहुत अच्छा ह सब्सक्राइब दीन है उसको कैसे कैसे बनाया गया है जिसके दौरा बच्चे सीक्षे सके हैं ठीक हमारा क्या मताती ऩृण आगे तो study of three language देखिए यहाँ one था यहाँ two हो गया यहाँ पर three हो गया three language should be compulsory क्या हाँ? कि दब mother tongue या लिखा है mother tongue Hindi mother tongue हो गया Hindi या English for non-hindi speaking people and mother tongue English and any one original language for Hindi speaking people देखिए अब इसको समझे कोशिस करिए थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा time लोगा क्योंकि यही सब चीजे थ्री लांगवेश फर्मूला में भी अच्छे से बताए गया है यहाँ थोड़ा से बता देता हूं दूसरा हो गया Hindi Hindi हो गया Hindi अंगरेजी आप उसको ले सकते हैं और तीसरा क्या होगा तीसरा English होगा ठीके for non-hindi speaking people ठीके यानि कि जहां पर Hindi नहीं बोल जाती उनके लिए यह होगा पहला Malayalam हो गया दूसरा Hindi होगा तीसरा English हो गया देखिए यह हो गया एक दूसरा क्या था हमारा mother tongue हो जाएगा Hindi हो जाएगा यह देखिए for Hindi speaking यानि कि उत्तरपरेश बिहार मदपरेश इन लोगों के लिए क्या क्या है कि पहला mother tongue का Hindi हो गया इंग्लिस हो जागा सेकेंड और एक कोई original language को बिहारी भी आप उसको रख सकते हैं ठीक तो यह हमारे इंडिय इंग्लिस उट भी कंपल्सी सब्जेक्ट यानि कि जो इंडियन केरिकूलम स्कूल केरिकूलम में इंग्लिस को कंपल्सी सब्जेक्ट रूप में रखा गया है वह इस प्रकार से रखा गया है उमीर आपको यह वाली पॉइंट अच्छे समझ में आगी अगर आप इसको समझ गये तो आप इसके बेस पर जो आने वाले प्रश्न है उसको भी कर लेंगे बस कोई भी एक पकल लिजिए उसके बाद आप खुद भुदिमान है आप अच्छे से कर सकते हैं ठीक है अगला मारा पॉइंट था कि इंग्लिस अजम मीन सब मीडियाम इंस्ट्रक्शन इसको आप मैंने पिछले वाले बीडियो बताया था क्या कि इंट्रक्शन इंस्ट्रक्शन का एक मा करने के लिए इंग्लीज को एक मीडिंग को रूप में यूच करना पड़े गा इसलिए इंग्लीज का इतना ज्यदा इंपॉर्टेंस और महत बढ़ गया है ठीक है अब हम आगे जो हमारा जो और दो टॉपिक बचा है उसके बारे में देख लेते हैं ठीक है इसकी साथ ले प्लेंडिया होगी तक है ठीक है अमारा जो पॉइंट है अक्री सेगमेंट का ठीक है इंग्लीन आंजर लैंगवज अप नॉलेज य्याने की इंगलीज जो मैंने मताया थे कि प्लेश आप इंगलीज लैग्वज़िंडे करिकूलम में जो माना गया इंगलीज को टिक अब इसमें ये कहा कि इंगलीज ये एक ज्ञान की भासा है ग्यान की भासा कैसे है देखिए वाइए था कि ठेदरे बढ़ने शुरूर गे थी और को क्योंकि जितने भी authentic book है आज आप भी दखाँगे जितने भी authentic book आती है जो बड़े बड़े लेखों की आती है जो हैं वह इंगलिस में ही रहती है उसका भले ऊसके सबी के सबी इसलिए इंग्लीज को एक नॉलेज की भासा माने गई कि अगर इंग्लीज अब जानों कि तब आपको ग्यान मिलेगा ठीक है भलाई यह थो आजीव सुनने में लग रहा है पर ऐसा है अब क्या ही कर सकते हैं ठीक है तो यह हमारा पहला अगला टोपिक हो गया था हमारा दूश्रा पॉइंट तब हैं इंग्लीज जो हमारा कंविमन्यौिकेशन की गई एक लने शी यह हैं इन्म का इ은 ये हैं फ्रेंसिस एक जी फ्रेंच इनहोंने इंग्लीज के बारे में एक बहुत इंग्लीस जो है कमिनिकेशन की भाशा किस प्रकार से है कि यहां पर जढ़ नहीं जोड दगए है क्यूकि वीडियो उस लेंदी हो हो जाएंगी cannot be compared with English in the number of geographical distribution of the homes, the factories and offices in which the language is spoken, written and read. ठीक? समझ में आ? देखिए. इन्होंने कहा कि कोई ऐसी भासा नहीं है. चाहे प्रचेन के कोई भासा हो, चाहे इस समय के कोई भासा हो जो इंगली से compare की जा सकती है. किस तुलनाम में? जियोग्राफिकल डिस्ट्रिबिउशन. यानि एक भगवलिक तुलनाम में कितने घरों बोली जाती है, कितने फेक्ट्रियों बोली जाती है, और कितने ओफिसों में बोली, लिखी और पढ़ी जाती है. कोई भी भासा ऐसी नहीं है, जो इतनी ज़्यादे नंबर्स में ये लिखी जाती है, या बोली जाती है. इनके ये चार लाइन के जो इनके जो इनके विचार है, ये पूरे के पूरे हमारे ये पॉइंट को इलिबरेट करता है. ठीक, उमीद आपको यह स्वाज में आएगा, और आज का हमारा नेक्ष्ट और सबसे लास्ट पॉइंट जो है, इंग्लिस अज लिंक लैंगवेज, इंग्लिस को लिंक लैंगवेज की रूप में भी माना गया है, यानि English link मिस होता है जोड़ना English जोड़ती भी है क्या यहां पर कुछ सेक्टर से दिया गया है किस किस सेक्टर में English एक दूसरे को जोड़ने का काम करती है ऑफर ट्रेड को मतलब यहां पर ये दिया गया है कि अगर आप ट्रेड कर रहे हो वैपार कर रहे हो तो आप English जानते हो तो आपको बाहर दूसरे किसी देश में भी अपने वैपार को बढ़ा सकते हैं आप नहीं कर सकते लेकिन कहीं न कहीं आपको English के जुरूत पढ़ेगी जिसके दोरा आप अपने वेपार को और अच्छी तरीके से दूर तक फैला सकते हो वेपार में for trade वेपार के लिए for administration and management administration and management में भी English एक link language के रूप में काम में आती है याने कि Hindi और English दोनों को एक साथ लेकर चलता है for social affair social affair में भी for learning अधिगम में भी and for communication और communication में भी English को एक link language के रूप में मना गया है ठीक है तो यह हमारा आज का जो मारा topic था place and importance of English in a school curriculum यह आज हमारा समाप्त होता है और इसी के साथ हमारे unit first भी end होया है अगले वीडियो में हम unit second के बारे में discuss करेंगे ठीक है मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद